Hello everyone, welcome to my channel wangxian cute love story. तो फ्रेंड्स चलिए अब हम अपनी स्टोरी wedding planner का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। और जो कोई मेरे चैनल पे न्यू है, अगर आपको स्टोरी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए स्टोरी की स्टार्टिंग करते हैं। हम देखते हैं स्टोरी में हमने देखा कि लैंडिंग को एक थीम बहुत पसंद आती है, जिससे वांगजी और सिचेन को भी वो थीम बहुत पसंद आती है। फाइनली अंकल भी उसे डन कर देते हैं। अंकल सिचेन और वांगजी से कहते हैं, वांगजी और सिचेन तुम दोनों को जल्दी ही उन wedding planner वालों से बात करके इन सबको डिस्कस करना चाहिए। मुझे लगता है कि कम जितनी जल्दी फिनिश हो उतना अच्छा है। वांगजी और सिचेन हम कहते हैं। अंकल उन दोनों को गुड नाइट बोलते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। लैंडिंग भी अपने दोनों ब्रदर्स को हक करती है और गुड नाइट कह के अपने रूम में चली जाती है। फाइनली दोनों लैंड ब्रदर्स भी एक दूसरे को गुड नाइट बोलते हैं और अपने अपने रूम में चले जाते हैं। अब हम विंग और जियांगचेंग को देखते हैं। वो दोनों डिनर फिनिश करने के बाद दोनों अपने काम, अपने ऑफिस का कुछ वर्क कर रहे थे। तभी विंग जियांगचेंग से कहता है, जियांगचेंग, जियांगचेंग कहता है, हम्म, तुम्हें सिचेन कैसे लगते हैं? जियांगचेंग एकदम से विंग की तरफ देखता है और कहता है कि, कि कैसे लगते हैं कि क्या मतलब है? तभी विंग कहता है, तुम्हें पता है मुझे लगता है सिचेन बहुत अच्छे पर्सन है। तुमने देखा है ना वो कितना पोलाइटली और बहुत अच्छे से बात करते हैं और उनके देखो वो कितना अच्छे से स्माइल करते हैं। तभी जियांगचेंग को पता नहीं क्यों बहुत अजीब सा फील होता है, उसके चेहरे पे एक बड़ी सी स्माइल आ जाती है। तभी विंग कहता है, जियांगचेंग क्या तुम्हें सच में सिचेन पसंद है? जियांगचेंग कहता है, विंग तुम अपना मुंह बंद करो, समझे तुम, मैंने ये कब कहा मुझे पसंद है, पर हाँ मैं तुम्हारी इस बात से एग्री करता हूँ कि सिचेन एक अच्छा पर्सन है, मैंने ऐसा नहीं कहा कि मुझे वो पसंद है। तभी विंग कहता है, ओ my God जियांगचेंग तुम तो ब्लश कर रहे हो। जियांगचेंग फाइल उठा के विंग के सिर पर देता है और कहता है, तुम, तुम अपना मुंह बंद करो और ये काम जल्दी फिनिश करो, मुझे बहुत नींद आ रही है। विंग कहता है ठीक है। ऐसा कह के वो दोनों अपना वर्क कंप्लीट करते हैं। फाइनली दोनों एक दूसरे को गुड नाइट बोलते हैं और अपने अपने रूम में चले जाते हैं। अब हम नेक्स्ट डे मॉर्निंग का सीन देखते हैं। हम मॉर्निंग में देखते हैं कि सिचेन और वांगजी दोनों ऑफिस में थे। वो मिस्टर जॉ को बुलाते हैं और मिस्टर जॉ से कहते हैं, मिस्टर जॉ आप जियांग्स वेडिंग कंपनी में कॉल कीजिए और उनसे कहिए कि हमें उनसे मीटिंग करनी है। मिस्टर जॉ ओके कहते हैं और कंपनी में कॉल करते हैं। कंपनी में विंग की सेक्रेटरी कॉल उठाती है। तभी वो मिस्टर जो से बात करके ओके कहती है। थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि विंग और जियांग चेंग दोनों अपनी कंपनी आते हैं और सीधा अपने रूम में, अपने ऑफिस रूम में चले जाते हैं। तभी वो सेक्रेटरी उन दोनों के पीछे आती है और विंग से कहती है, सर। तभी विंग और जियांग चेंग उस सेक्रेटरी की तरफ देखते हैं। वो दोनों को गुड मॉर्निंग विश करती है। फिर वो जियांग जियांग चेंग से कहती है, सर मिस्टर लैन ने आपके साथ मी, मीटिंग के लिए बोला है। जियांग चेंग कहता है, ठीक है, आ, उन्होंने कितने बजे का बोला है? तभी वो कहती है, सर उन्होंने कहा है कि आप ही टाइम फिक्स करके बता सकते हैं। विंग और जियांग चेंग दोनों एक दूसरे की तरफ देखते हैं। तभी जियांग चेंग कहते हैं, ठीक है तुम उन्हें दस बजे का टाइम दे दो। सेक्रेटरी ओके कहती है और एक स्माइल करके वहाँ से चली जाती है। सेक्रेटरी जाके मिस्टर जो को कॉल करती है और वो मिस्टर जो से कहती है, हमारे सर ने आपको दस बजे का टाइम दिया है, आप आ सकते हैं। मिस्टर जो ओके कहते हैं। वो जियांग वो विंग और सिचैन की तरफ देखते हैं और कहते हैं, ओ उन्होंने दस बजे का टाइम दिया है सर, आप जियांग कंपनी में जा सकते हैं। वहीं वांग जी और सिचैन एक स्माइल करते हैं और ओके कहते हैं। अब हम दस बजे का सीन देखते हैं। हम देखते हैं दोनों लैंड ब्रदर्स जियांग्स वेडिंग कंपनी के सामने खड़े थे। दोनों एक दूसरे की तरफ स्माइल करते हैं और सीधा ऑफिस में अंदर चले जाते हैं। जैसे ही वो अंदर जाते हैं तो उन्हें एक लेडीज़ दिखती है। वो उन दोनों को देख के वो करती है और उनसे कहती है, सर आप मेरे साथ आइए। वो दोनों उसके साथ जाते हैं। वांग जी पूरी ऑफिस को देख रहा था और आफ्टर वो एक वेडिंग कंपनी थी, इसलिए उसको इतने अच्छे से रखा गया था कि उसमें जगह जगह डिफरेंट डिफरेंट पोस्टर थे और कुछ ऐसी थीम्स थी जिसने देख कर वांग जी तो बहुत इम्प्रेस था। वो अपने ब्रदर से कहते हैं, ब्रदर सच में दोनों ब्रदर्स बहुत ही बहुत ही काम का बहुत ही अच्छा काम करते हैं। देखो उन्होंने अपनी कंपनी को भी कितना अच्छे से सजा के रखा है। जियांग चेंग कहते हैं, सही कहा वांग जी तुमने, वैसे भी दोनों बहुत हार्ड वर्कर हैं, पता है तुम्हें। तभी वहीं वांग जी एक स्माइल करता है और कहता है, हाँ ब्रदर उन्हें देख के ही पता चलता है। दोनों वो लड़ वो सेक्रेटरी उन दोनों को अंदर ले जाती है और वहाँ से चली जाती है। विंग और जियांग चेंग जैसे ही सिचन वांग जी देखते हैं वो दोनों खड़े हो जाते हैं। वांग जी तो बस विंग को ही देखे जा रहा था। विंग जो बस वांग जी को एक नज़र देखता है, पता नहीं क्यों आज विंग वांग जी को देख के बहुत अजीब सा लग रहा था। वांग जी आज सच में बहुत हैंडसम लग रहा था। वांग जी वांग जी की नज़रें तो विंग से हट ही नहीं रही थी। तभी विंग बस एक बार वांग जी को देखता है और अपना फेस नीचे कर लेता है। पता नहीं क्यों वांग जी को बहुत ही अलग फीलिंग हो रही थी, लेकिन वो खुद को ऐसे दिखाना नहीं चाहता था। वो वांग वांग जी की तरफ देखना नहीं चाहता था।
वांग जी तो फिर भी विंग को देखता रहता है, विंग के लिप्स को देखता है। विंग के लिप्स के नीचे मोल था, उसकी नज़र तो उससे हट ही नहीं रही थी। तभी जियांग चेंग दोनों ब्रदर्स को बैठने को बोलता है, वो सभी वहीं सोफे पे बैठ जाते हैं। तभी जियांग चेंग कहता है तो सर, सर, सर आपने क्या सोचा है? तभी सी चैन कहते हैं सच में जियांग चेंग तुम मुझे ऐसा लगता है ओल्ड बना के छोड़ोगे। जियांग चेंग के फेस पे एक स्माइल आ जाती है। जियांग चेंग कहता है सॉरी मिस्टर सिचैन, आप बताइए कि आपने क्या डिसाइड किया है? तभी वांग जी कहता है हमारी सिस्टर ने आपकी फ्लावर वाली थीम को बहुत पसंद किया है, इसलिए हम चाहते हैं आप उसी तरीके से उसको प्लान करें। वांग वांग विंग और जियांग चेंग ओके कहते हैं। तभी जियांग चेंग कहता है तो आप हमें बताइए आप शादी कौन सी जगह चाहते हैं, क्या आपके मेंशन में होने वाली है या कहीं दूसरी जगह? तभी सिचैन कहते हैं नहीं, शादी हमारे मेंशन में तो होगी, लेकिन उस मेंशन में नहीं, हमारे पुश्तैनी घर में होगी, क्योंकि हमारे यहाँ सारी शादियाँ हमारे उस पुश्तैनी घर में होती हैं। विंग कहता है अच्छा तो ठीक है, फिर आप हमें वहाँ की कुछ फ़ोटोज़ भेज दीजिए ताकि हम देख सकें कि हमको वहाँ किस तरीके से शादी को प्लान करना है। तभी सिचैन कहते हैं मुझे लगता है आपको एक बार हमारे साथ जाके उस मेंशन को देख लेना चाहिए। जियांग चेंग और विंग एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। तभी विंग कहता है पर, तभी वांग जी कहता है उसमें पर वाली वो कोई बात नहीं है, आप आएंगे तो अच्छा रहेगा। आप दोनों जब उसको अच्छे से देख लेंगे तो आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी कुछ भी करने की। जियांग चेंग को भी वो बात सही लगती है, इसलिए वो विंग से कहता है हाँ भी मुझे लगता है मिस्टर सिचैन और वांग जी सही कह रहे हैं, हमें उनके साथ चलना चाहिए। विंग तो बड़ी बड़ी आंखों से जियांग चेंग की तरफ देख रहा था। जियांग चेंग विंग से कहता है विंग यह हमारा काम है और हमें भूलना नहीं चाहिए, हम उनकी बहन की शादी प्लान कर रहे हैं, समझे तुम? विंग एक गहरी सी सांस लेता है और कहता है ठीक है, ऐसा कहता है। तभी जियांग चेंग कहता है ठीक है सिचैन, आपके पास जब टाइम हो तो आप हमें बता दीजिए। तभी सिचैन कहते हैं मुझे लगता है हम अभी अभी जाके देख सकते हैं। विंग कहता है क्या? वांग जी कहता है हाँ हम अभी फ्री हैं, हमारी कोई मीटिंग नहीं है और हम बिल्कुल फ्री हैं, अगर आपके पास टाइम है तो हम अभी चल सकते हैं। बेचारा विंग और जियांग चेंग दोनों बस हम कर देते हैं। फाइनली वो चारों खड़े होते हैं और ऑफिस से बाहर निकल आते हैं। उस कंपनी से बाहर आने के बाद विंग और जियांग चेंग दोनों ही अपनी कार के पास जा रहे थे। तभी सिचैन कहते हैं जियांग चेंग, जियांग चेंग सिचैन की तरफ देखता है और कहता है हाँ।
तभी चिचेन कहते हैं, अब मुझे लगता है आपको हमारे साथ ही चलना चाहिए। जियांग कहता है, नहीं मिस्टर सिचेन, हमारे पास कार है, हम अपनी कार से जा सकते हैं, बाद में आपके लिए प्रॉब्लम होगी, आपको हमें ड्रॉप करना होगा। तभी वांगजी विंग की तरफ देखता है और कहता है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम आपको ड्रॉप कर देंगे, और वैसे भी अच्छा है ना, हम साथ में जाएंगे तो एक दूसरे को जान भी लेंगे। विंग जो वांगजी को बस देख रहा था, वांगजी किस तरीके से विंग को देखते हुए अपनी लिप्स लिक कर रहा था। विंग को बहुत गुस्सा आ रहा था, पर विंग कुछ भी नहीं कहता। तभी जियांग चेंग विंग की तरफ देखता है। विंग तो इशारों में जियांग चेंग को मना कर रहा था, पर जियांग चेंग को पता नहीं क्या हो गया था, वो सडनली हाँ कर देता है। विंग बड़ी बड़ी आंखों से जियांग चेंग की तरफ देखता है और कहता है, जियांग चेंग। तभी जियांग चेंग कहता है, विंग मिस्टर सिचेन सही कह रहे हैं, हमें उनके साथ ही चलना चाहिए। ऐसा कह के वो दोनों कार की तरफ आते हैं। तभी वांग जी कहता है, ठीक है जियांग चेंग, तुम अब मेरे ब्रदर के साथ पा, वहीं पास में बैठ सकते हो, मैं पीछे बैठ जाऊंगा। विंग कहता है, नहीं आप बैठ जाइए मिस्टर वांग जी, मैं और मेरे ब्रदर एक साथ बैठेंगे, हमें कुछ डिस्कस भी करना होगा ना। तभी वांग जी कहता है, तो हम बहुत दूरी पर नहीं हैं मिस्टर विंग, हम गाड़ी में साथ में बैठ के डिस्कस भी कर सकते हैं। विंग अपनी एक लंबी सी सांस लेता है। जियांग चेंग एक स्माइल करता है और सिचेन के पास जाके ड्राइवर वाली सीट के पास में बैठ जाता है। उधर वांग जी भी जल्दी से कार का डोर ओपन करता है और विंग से कहता है, आ, तुम भी जाओ विंग अंदर। विंग वांग जी को गुस्से में देखता है लेकिन कुछ भी नहीं कहता और वो जाके विंग के वहाँ अंदर कार में बैठ जाता है। वांग जी भी विंग के साथ बैठ जाता है। विंग बार बार वांग जी को देखे जा रहा था। तभी सभी लोग बिल्कुल साइलेंट हो जाते हैं। वांग जी विंग विंग देख सकता था कि वांग जी बस उससे ही देख रहा है। तभी विंग वांग जी की तरफ देखता है और कहता है, मिस्टर वांग जी, क्या मेरे चेहरे पे कुछ लगा हुआ है? वांग जी कहता है, नहीं तो। तो विंग कहता है, फिर आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं? वांग जी के चेहरे पे एक स्माइल आती है और कहता है, कोई चीज़ बहुत खूबसूरत हो तो उसे देखने में क्या प्रॉब्लम है विंग? विंग कहता है, क्या? वांग जी कहता है, कुछ भी नहीं। वांग जी एक स्माइल करता है। विंग अपना फेस दूसरी तरफ कर लेता है क्योंकि विंग का फेस पूरा रेड हो गया था और वो वांग जी को दिखाना नहीं चाहता था। सच तो ये था कि वांग जी को भी विंग अच्छा लगता था। सच तो ये था कि विंग को भी वांग जी पसंद था, लेकिन विंग विंग को बस वांग जी की जो हरकतें थी ना फ्लर्टी टाइप की, वो पसंद नहीं थी। लेकिन जब भी वांग जी विंग के पास होता था ना, तो विंग को भी पता नहीं दिल में क्यों अजीब ही वार्मथनेस फील होती थी। उधर हम सिचेन को देते हैं, देखते हैं सिचेन और जियांग चेंग दोनों ही आपस में बहुत सारी बातें कर रहे थे।
सिचैन तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। सिचैन जियांग अपने मन में सोचता है, वैसे ये सिचैन इतना बुरा भी नहीं है। सच में विंग सच कह रहा था, ये तो बहुत पोलाइट है और इनका नेचर भी बहुत अच्छा है। ऐसा सोच के अपने मन में स्माइल करता है। सभी लोग ऐसी बातें करते हुए, मस्ती करते हुए फाइनली उस मेंशन के पास पहुंच जाते हैं। जैसे ही गाड़ी एक बड़े से मेंशन के सामने रुकती है, विंग और जियांग चेंग जब वो कार से बाहर निकलते हैं तो उन दोनों की तो आंखें उसको देख के बड़ी बड़ी हो जाती हैं। विंग जियांग चेंग से कहता है, जियांग चेंग ये तो कितना खूबसूरत है। जियांग चेंग कहता है, सच कहा विंग तुमने, ये तो बहुत खूबसूरत है। तभी सिचैन कहते हैं, चलिए अंदर चलते हैं। ऐसा कह के वो अंदर जाने जाने लगते हैं। विंग और जियांग चेंग की तो नज़र उस मेंशन से हट ही नहीं रही थी। जैसे ही वो अंदर जाते हैं, विंग की तो आंखें और बड़ी बड़ी हो जाती हैं। सच में वो इतना खूबसूरत और प्यारा पैलेस था जिसे देख के उन दोनों की तो नज़रें वहाँ से हट ही नहीं रही थी। तभी विंग कहता है, अच्छा तो ये आपका पुश्तैनी घर है। तभी सिचैन कहते हैं, हाँ, पहले यहाँ हमारे हमारे ग्रैंडफादर रहा करते थे। सच कहें तो ये उनका पैलेस है। फिर हम लोगों ने जाके सिटी में अंदर अपना मेंशन बना लिया, पर ऐसा नहीं है, हमारा जब भी मन करता है हम यहाँ आते हैं, रहते हैं। विंग कहते, वांगजी कहते हैं, हम्म ब्रदर आपको पता है हमारा बचपन तो यहीं बीता है ना। सिचैन एक स्माइल करते हैं और कहते हैं, सही कहा वांगजी तुमने। जियांगचे और विंग दोनों ब्रदर्स को देख रहे थे। दोनों दोनों ब्रदर्स के चेहरे पे एक अलग ही चमक थी उस मेंशन में अंदर आने के बाद। वो दोनों एक दूसरे को बस देख रहे थे। तभी जियांग चेंग कहता है, वैसे सच में ये पैलेस बहुत सुंदर है, आपने सही कहा था मिस्टर सिचैन, ये पैलेस तो बहुत खूबसूरत है, इसमें शादी प्लान करने का आइडिया आपका बुरा नहीं है। सिचैन एक स्माइल करती है। सिचैन जियांग चेंग से कहते हैं, अच्छा जियांग चेंग तुम चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें पूरा मेंशन दिखाता हूँ। जियांग चेंग हम्म कहता है। जियांग चेंग और सिचैन आगे जाने लगते हैं। विंग और वांगजी पीछे पीछे जा रहे थे। तभी वांगजी विंग की तरफ देखता है। वो विंग की लिप्स को देख रहा था और बार बार अपने लिप्स को लिक कर रहा था, जिसे देखकर वांगजी विंग थोड़ा परेशान हो जाता है। वो विंग वांगजी से कहता है, मिस्टर वांगजी, वांगजी तभी विंग की तरफ कहता है, हम्म। विंग, विंग कहता है, क्या आपके लिप्स इतने ड्राई होते हैं, आपको उस पर लिप बाम लगाना चाहिए।
वांग विंग एक मिनट, वांग जी एक मिनट तो साइलेंट रहता है, तभी कहता है एक्चुअली उन्हें लिप बाम की नहीं किसी और चीज़ की ज़रूरत है, जब तक उन्हें वो नहीं मिल जाती वो ड्राई रहेंगे। विंग की तो आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं और वांग जी के चेहरे पे एक स्मक आ जाता है जिसे विंग देख लेता है। विंग कहता है सीमलेस। वांग जी स्माइल करता है और कहते और विंग जल्दी जल्दी आगे जियांग चेंग के पास भाग जाता है। सच तो ये था वांग जी का धड़कनें बहुत फास्ट हो गई थी। वांग जी विंग की धड़कनें बहुत फास्ट हो गई थी वांग जी की ऐसी बातें सुन के। वांग जी कहता है ये पर्सन तो सच में बहुत सीमलेस है। तभी सिचैन, वांग जी और जियांग चेंग पूरे मेंशन को देखने लगते हैं। वो अच्छे से पूरे मेंशन को देखते हैं। मेंशन बहुत बड़ा था, सभी बहुत थक गए थे। तभी वांग जी विंग को वहाँ एक गार्डन दिखता है। विंग विंग ऊपर से जिस गार्डन को देख रहा था, विंग कहता है वाह ये गार्डन तो बहुत खूबसूरत है। सिचैन कहते हैं हाँ मैं और वांग जी यहाँ बचपन में बहुत खेला करते थे, याद है वांग जी यहाँ बहुत सारे रेबिट्स भी थे। विंग कहता है क्या रेबिट, क्या रेबिट अभी भी हैं? सिचैन कहते हैं हाँ अभी भी हैं। सिचैन वांग जी तभी विंग कहता है क्या मैं उन रेबिट को देख सकता हूँ? वांग जी कहता है बिल्कुल चलो मेरे साथ। विंग जाना तो नहीं चाहता था वांग जी के साथ, लेकिन वो कहता है ठीक है। ऐसा कह के विंग और वांग जी मेंशन से बाहर निकल के उस गार्डन की तरफ चले जाते हैं। सिचैन और जियांगचेंग मेंशन में अंदर ही थे। जियांगचेंग सिचैन को देख रहा था। सिचैन कितने प्यार से जियांगचेंग को देख रहे थे। तभी जियांगचेंग सिचैन से कहते हैं सिचैन मुझे आपसे कुछ पूछना है। तभी सिचैन कहते हैं हाँ पूछो। तभी जियांगचेंग कहता है आप मुझे ऐसे क्यों देखते हैं? एक पल के लिए तो सिचैन पूरे शॉक्ड हो जाते हैं, लेकिन फिर वो धीरे से कहते हैं सिचैन जियांगचेंग मैं तुमसे कुछ कह, कहना चाहता हूँ। जियांग सिचैन जियांगचेंग कहता है हाँ कहिए। तभी जियांगचेंग कहते हैं सिचैन सच कहूँ तो मुझे नहीं पता जियांगचेंग, पर मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ। जियांगचेंग की तो आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं। वो कहता है कि क्या? तभी सिचैन कहते हैं हाँ जियांगचेंग मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने तुम्हें जब पहली बार देखा था तो मेरी आंखें तुमसे हट ही नहीं रही थी। तभी बेचारे जियांगचेंग का चेहरा पूरा रेड हो जाता है, वो तो पूरा पूरी तरीके से ब्लश कर रहा था। तभी सिचैन कहते हैं जियांगचेंग मैं तुमसे ये नहीं कह रहा कि तुम मुझे अभी जवाब दो या मैं अभी चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ तुम टाइम लो, लेकिन प्लीज़।
मुझे एक मौका दो। सिचेन वांगजी जियांगचेंग की तरफ बस देखे जा रहे थे। जियांगचेंग तो कुछ भी नहीं कह रहा था। तभी सिचेन जियांगचेंग का हाथ अपने हाथ में लेते हैं। बेचारा जियांगचेंग धीरे से सिचेन की तरफ देखता है। तभी सिचेन जियांगचेंग का फेस पकड़ते हैं और जियांगचेंग से कहते हैं, जियांगचेंग मैं जानता हूँ ये सब बहुत जल्दी है, पर मैं नहीं चाहता कि मैं देर करूँ, और सच कहूँ तो मुझे इस चीज़ का कोई रिग्रेट नहीं है कि मैं अपनी फीलिंग्स तुमसे इतनी जल्दी अब इतनी जल्दी बोल दी, लेकिन सच यही है, मैं तुम्हारे लिए यही फील करता हूँ। जियांगचेंग अभी भी सिचेन को देख रहा था। तभी जियांगचेंग कहता है, सिचेन मुझे थोड़ा टाइम दो, मुझे नहीं पता है मैं क्या कहूँ, और मैं इन सब में भी कुछ भी। तभी सिचेन जियांगचेंग को हक कर लेते हैं। बेचारा जियांगचेंग जैसे ही सिचेन जियांगचेंग को हक करते हैं, जियांगचेंग की तो हार्ट बीट बुरी तरीके से फास्ट हो जाती है और वो एकदम से गहरी गहरी सांस लेने लगता है। सिचेन कहते हैं, जियांगचेंग रिलैक्स, मैं कुछ नहीं कर रहा, बस तुम्हें हक कर रहा हूँ। जियांगचेंग भी जियांगचेंग भी सिचेन को बैक हक करता है और सिचेन कहते हैं, ठीक है जियांगचेंग, लेकिन तुम याद रखना मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। जियांगचेंग बस एक स्माइल करता है। सिचेन और जियांगचेंग दोनों नीचे आने लगते हैं। तभी सिचेन जियांगचेंग का हाथ पकड़ लेता है पकड़ लेते हैं। जियांगचेंग सिचेन को देख रहे थे। तभी सिचेन कहते हैं, इतना तो मैं कर सकता हूँ ना। जियांगचेंग कुछ भी नहीं कहता, उसके चेहरे पे तो बस एक स्माइल आ जाती है। जियांगचेंग को भी नहीं समझ आ रहा था कि आखिर वो सिचेन को किसी चीज़ के लिए मना क्यों नहीं कर पा रहा है और ये क्या हो रहा है। उसके उसे बहुत अच्छा फील हो रहा था जब सिचेन ने उसे हक किया, जब सिचेन ने अपना लव कन्फेस किया, पता नहीं क्यों जियांगचेंग को वो सब बहुत अच्छा लगा था। फाइनली वो दोनों धीरे धीरे बाहर आने लगते हैं। अब हम वांगजी और विंग को देखते हैं। वांगजी विंग को ले जाके पीछे गार्डन एरिया में ले जाता है, जहाँ वो देखता है कि बहुत सारे रैबिट्स उन पूरे गार्डन में घूम रहे थे। वांग विंग तो उन रैबिट्स को देख के बस पागल हो जाता है और उनके पीछे घूमने लगता है। तभी वांगजी कहते हैं, विंग आराम से, क्या कर रहे हो, गिर जाओगे। विंग कहता है, बिल्कुल नहीं, ये कितने क्यूट हैं, कितने प्यारे हैं, और तुम्हें पता है मुझे रैबिट्स बहुत पसंद हैं।
वो तो भूल ही चुका था कि वो वांग जी को कितना रिस्पेक्ट से बात करता था। वो तो बस वांग जी को तुम तुम कह के बात किए जा रहा था, जो सुन के वांग जी को बहुत अच्छा लग रहा था। तभी विंग कहता है, तुम्हें नहीं पता मुझे रैबिट्स कितने पसंद हैं, ये कितने क्यूट होते हैं, कितने सॉफ्ट होते हैं। तभी वांग जी विंग के पास जाता है और ईयर में कहता है, बिल्कुल तुम्हारी तरह है ना। विंग बस वांग जी की तरफ देखता है और कहता है कि क्या? वांग जी कहते हैं हाँ ये रैबिट्स बिल्कुल तुम्हारे जैसे हैं, सॉफ्ट क्यूट है ना। विंग गुस्से में वांग जी की तरफ देखता है और कहता है सेमलेस, तुम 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 बहुत सेमलेस हो। वांग जी कहते हैं अच्छा इसमें क्या सेमलेस है, मैंने तो बस बताया है कि रैबिट्स बिल्कुल तुम्हारे जैसे हैं। विंग के चेहरे पे एक स्माइल आ जाती है, लेकिन वो वांग जी की तरफ से अपना मुंह दूसरी तरफ कर लेता है ताकि वांग जी ये देख ना पाए। लेकिन वांग जी देख लेता है कि विंग के चेहरे पे एक स्माइल आ गई है। वांग जी और विंग उन रैबिट्स के साथ खेलने लगते हैं। तभी जियांग चेंग और सिचैन भी आ जाते हैं, लेकिन जैसे ही वो विंग और वांग जी को देखते हैं, जियांग चेंग जल्दी से सिचैन के हाथ से अपना हाथ खींच लेता है। सिचैन कहते हैं जियांग चेंग, जियांग चेंग कहते हैं मेरा ब्रदर है, तुम तुम नहीं जानते वो कितना टीज करता है, प-, पता है वो कुछ भी बोल देता है। तभी सिचैन कहते हैं मुझे लगता है कोई तो होगा जो किसी दिन उसका मुंह बंद करने वाला आएगा। जियांग चेंग कहते हैं उसका मुंह बंद करने वाला कोई नहीं है, जो आएगा उसका ही मुंह बंद हो जाएगा, पता है। ऐसा कह के दोनों एक दूसरे की तरफ स्माइल करते हैं और फाइनली वो लोग भी गार्डन में आ जाते हैं। जियांग चेंग और सिचैन भी थोड़ी देर उन रैबिट्स के साथ खेलते हैं। फाइनली चारों थोड़ी देर अच्छे से उन रैबिट्स के साथ टाइम स्पेंड करके सिचैन कहते हैं मुझे लगता है हम सबको अब निकलना चाहिए क्योंकि बहुत टाइम हो गया है और हमें भूख भी लगी है। फिंग कहता है मुझे तो बहुत भूख लगी है, मैं सच में खाना खाना चाहता हूँ। वांग जी कहता है अच्छा तो तुम क्या खाना चाहते हो, बोलो मैं तुम्हें वही खिलाऊंगा। विंग कहता है मुझे कुछ भी नहीं खाना और मुझसे दूर रहो। वांग जी कहता है अच्छा पर मैंने तो पूछा है तुम बस क्या खाना चाहते हो। वांग जी विंग को बहुत बुरी तरीके से टीज कर रहा था। उधर जियांग चेंग और सिचैन एक दूसरे को देखकर बस मुस्कुराए जा रहे थे। विंग एक पल के लिए नोटिस कर लेता है कि उसका भाई का थोड़ा तो चेंज बिहेव में कुछ चेंज आया है। तभी वो अपने ब्रदर से कहता है जियांग चेंग क्या हुआ? जियांग चेंग कहता है कुछ भी नहीं। तभी विंग कहता है कुछ तो हुआ है, क्या हुआ है जियांग चेंग? जियांग चेंग कहता है विंग कुछ भी नहीं हुआ, चलो बहुत भूख लगी है, हम लोगों को कहीं खाना खाना चाहिए। सिचैन कहते हैं ठीक है चलो, यहीं पास में एक बहुत अच्छा रेस्टोरेंट है, यहाँ वहाँ बहुत अच्छा खाना मिलता है। सभी लोग कार की तरफ जाने लगते हैं।
जियांग सिचेन बार बार जियांगचेंग का हाथ पकड़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जियांगचेंग आंखों में सिचेन से मना कर देता है कि नहीं, विंग और वांगची हैं, उन दोनों के सामने नहीं। फाइनली बेचारे सिचेन मन मार के जियांगचेंग का हाथ नहीं पकड़ पाते, लेकिन विंग ये नोटिस कर लेता है कि कुछ तो गड़बड़ है। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट पार्ट हम कल देखेंगे और प्लीज़ कमेंट करके बताना कि आज का पार्ट आपको कैसा लगा है। अगर स्टोरी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना।